Hi friends, ये वीडियो हिंदी में है, but if you want to watch this video in English, I have got a similar English video. You just go to my YouTube channel, okay, go to the playlist section, open Dreamstime guide and you will see this. Okay, first payout from Dreamstime, how to enter payment details in Dreamstime. तो ये English video I already made, बना चुका हूँ। तो आज ये सिमिलर वीडियो हम लोग हिंदी में डिस्कस करके आपको बताएंगे कि कैसे आप Dreamstime से पे आउट निकाल सकते हो। ठीक है दोस्तों, पे आउट का मतलब क्या है? पे आउट का मतलब ये होता है कि आप जब कोई भी स्टॉक एजेंसीज में कंट्रीब्यूट करते हैं, ओके, तो धीरे धीरे आपका जब सेल होता है तो बैलेंस आपका इकट्ठा होता है अकाउंट में। तो जब एक मिनिमम बैलेंस क्रॉस करता है तब वो अकाउंट में से आपको पैसा भेजा जाता है, वो होता है पे आउट। लेकिन Dreamstime एक स्पेशल एजेंसी है क्योंकि नंबर वन इसका पे आउट लिमिट बहुत ज़्यादा है, स्पेशली जो beginners है उनके लिए इसका पे आउट लिमिट है हंड्रेड डॉलर्स, ओके। और नंबर टू, इससे आपको ऑटोमेटिकली कुछ नहीं भेजा जाएगा, आपको खुद मैनुअली विदड्रॉ करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये दो स्पेशल है। एक और चीज़ स्पेशल है, मतलब Dreamstime में सेल बहुत कम होता है कंपेयर टू Shutterstock या iStock या अडोबी स्टॉक। ठीक है, तो हंड्रेड डॉलर रीच करने में आपको बहुत टाइम लग सकता है। मुझे स्पेशली एक डेढ़ साल लग गया था। जैसे जैसे आपका पोर्टफोलियो अच्छा होता जाएगा, आपका सेल बढ़ता जाएगा, तो ये सेल वैल्यू भी बढ़ता जाएगा और आप नेक्स्ट हंड्रेड डॉलर बहुत जल्दी रीच करेंगे पहला हंड्रेड डॉलर से। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। ये हो गया मेरा Dreamstime अकाउंट। अभी मेरा जो अनपेड बैलेंस है वो है one thirty three point seven one dollar. तो ये मैं आपके सामने विदड्रॉ करूंगा। ठीक है, तो एक बार देख सकते हैं आप लोग कि Dreamstime में मेरा कुछ डिजाइन्स भी सेल हुआ है। <laughs> ओके, मैं सब कुछ ट्राई करते रहता हूँ, graphic design, three D model etcetera. तो हर एजेंसी में सब कुछ सेल तो नहीं होता है, ये कहीं भी सेल नहीं हुआ, लेकिन Dreamstime में सेल हुआ है। ओके, तो चलिए एक अच्छी बात है। तो यहाँ पे अर्निंग बैलेंस में मैं अगर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरा जो अर्निंग्स है ये शो कर देगा। तो देखिए जनवरी में मेरा ऑलरेडी एक सेल मिला है। ठीक है, तो आपको पे आउट विड्रॉ करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है हंड्रेड डॉलर मिनिमम रीच करना होगा, सौ डॉलर के बिना नहीं होगा ये चीज़। ठीक है, तो उसके बाद आपको जाना होगा रिक्वेस्ट पेमेंट में। देखिए आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड पे रिक्वेस्ट पेमेंट। ओके, जैसे ही आप रिक्वेस्ट पेमेंट में जाएंगे, आप अगर फर्स्ट टाइम यहाँ पे एंटर कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे बोले बोला जाएगा कि एंटर पेमेंट डिटेल। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपना पेपल अकाउंट या payoneer अकाउंट का एड्रेस देना पड़ेगा। ठीक है, मेरे केस में मैं अपना पेपल अकाउंट का एड्रेस दिया हूँ। बहुत सिंपल स्टेप है, आपको बस एक ईमेल आईडी देना होता है जिस पे आपका पेपल या payoneer अकाउंट लिंक्ड है, तो वो आप अगर देंगे उसके बाद सिंपली आपको ये वाला टैब पे क्लिक मारना है, रिक्वेस्ट पेमेंट। ओके, जैसे ही आप रिक्वेस्ट पेमेंट करेंगे, बस एक क्लिक, एक में आपको मेल देना है और एक पे आपको क्लिक करना है रिक्वेस्ट पेमेंट।
बस हो गया। उसके बाद एक गूगल का सर्वे आएगा, आप ये कर भी सकते हैं, यस नहीं भी कर सकती है, कोई इमरजेंसी है नहीं, आई मीन रिक्वायरमेंट है नहीं। अगर आप नो भी करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब यहाँ पे देख लीजिए 133.71 डॉलर भाई पेपल ऑलरेडी हो चुका है। तो वीडियो मैं यहाँ पे ख़त्म करूँगा क्योंकि बाकी का प्रोसेस ऑलरेडी मैं आपको दिखा चुका हूँ। बाकी तो नॉर्मल है, आपका भी पेपल अकाउंट में पैसा आएगा, उसके बाद आपका बैंक अकाउंट में पैसा आएगा। और अगर आप हंड्रेड डॉलर रीच कर गए हो Dreamstime में तो ये प्रोसेस आपको पता ही होगा, क्योंकि नॉर्मल सी बात है, मतलब आप ऑलरेडी Shutterstock, iStock या अडोबी स्टॉक में कंट्रीब्यूट कर रहे होंगे। और पेपल में कैसे पैसे आता है, पेपल से कैसे बैंक में आता है, ये शायद आपको ऑलरेडी पता होगा। तो दोस्तों आप लोग अगर अब तक ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको तो पता होगा कि मेरे हर वीडियो में एक कोड ऑफ द डे होता है। आज का कोड ऑफ द डे है पे आउट। आप अगर अब तक ये वीडियो देख रहे हैं तो पे आउट वर्ड कमेंट में टाइप कीजिए। और आपको अगर Dreamstime से हंड्रेड डॉलर मिल चुका है या आप पहुंचने वाले हैं तो वो भी आप मेरे कमेंट में लिखिए कि कितना फोटोज़ के बाद आप ये माइलस्टोन पे पहुंचे। पर्सनली मैं आपको दिखा सकता हूँ, मेरा जो पोर्टफोलियो है उसमें अराउंड फोर थाउजेंड फोटोज़ ऑलरेडी शायद आप देख चुके हैं। मेरा एक सेकंड माई अकाउंट में मैं जाके आपको दिखाता हूँ। थोड़ा कभी कभी इंटरनेट स्लो होता है। देखिए 4009 फाइल्स है। अभी मैं सिमिलर फोटो Dreamstime और Shutterstock में अपलोड करता हूँ, लेकिन Shutterstock में मेरा 3300 है, लेकिन Dreamstime में 4000 है। क्यों? क्योंकि Dreamstime में रिव्यू प्रोसेस बहुत लीनियंट है। मतलब आपका जो photo Shutterstock, iStock, Adobe stock में रिजेक्ट होगा, यहाँ पे एक्सेप्ट हो जाएगा। ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी अपलोड कर देंगे, कुछ भी अपलोड कर देंगे तो अपलोड तो हो जाएगा, आपका पोर्टफोलियो में साइज बढ़ता रहेगा, लेकिन आपको सेल नहीं मिलेगा। तो हमेशा technically superior photo, I mean flawless photo ही आप लोग ऑलवेज अपलोड कीजिए। ठीक है दोस्तों, पहली बार आप अगर मेरा चैनल देख रहे हैं तो मेरे चैनल से जुड़ने के लिए बहुत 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 शुक्रिया। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स फोटोग्राफर्स के साथ शेयर कीजिए, कजन के साथ शेयर कीजिए, ताकि उन लोग भी Stock Photography सीखे, क्योंकि हम लोग का मोटिवेशन है, मोटिव है एक strong community of Indian stock photographers बनाने की। ओके दोस्तों, चलते हैं अगले हफ्ते मिलते तो मिलते हैं आपसे तो मिलते हैं आपसे अगले हफ्ते एक एक्साइटिंग हिंदी वीडियो लेके। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।